Hello viewers, welcome back to my channel आज है 7th April 2021 जिससे हम मनाते हैं World Health Day इस दिन आज मैं आपके साथ शेर करूँगी कुछ common सी health tips चो आपको रोज करनी चाहिए जिससे आपकी health बहुत ही अच्छी रहेगी उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चानल को subscribe नहीं किया है तो ऐसी amazing videos और recipes के लिए आप इस चानल को जरूर subscribe करें और आप उसकी notification bell को जरूर on करें जिससे आपको उसके सारे अभीद्स मिलते रहें तो हम बात करेंगे आज World Health Day पे कुछ common health tips के बारे बारे First, आप अपने meal में colors को जादा add करें जितनी colorful vegetables खाएंगे आपको उतना ही जदा फाइदा मिलेगा आपकी health को especially red, blue and purple red vegetables जो होती हैं उसमें बहुत जदा nutrients पाए जाते हैं उसके इलावा जो blue and purple vegetables होती हैं वो हमारी memory को boost अप करने Second, आप दिन में कम 12 से 14 glass पानी जरूर भी क्योंकि हमारे जो body cells हैं इनको पानी की जरूरत पड़ती है proper functioning के लिए इसलिए आप जादा से जादा पानी पीए ताकि आपकी body की functioning proper चलती रहे यह आपकी mental health and physical health के लिए बहुत ही अच्छा है इसलिए आप hydrated रहें जितना हो सके आप दिन में कम से कम 15 minute धूप जरूर से के धूप से हमें vitamin D मिलता है जो हमारे physical और mental health के लिए बहुत ही important है और हम Indians में specially vitamin D की deficiency सबको होती है इसलिए जितना हो सके आप धूप के नीचे बैठें और vitamin D भरपूर ले फोर्थ आप कम से कम दिन में 10,000 steps जरूर पूरे करें यह 10,000 steps अगर आप करेंगे तो यह आपके लिए बहुत ही जादा beneficial माने जाएंगे इससे क्या होगा एक तो आप physically active रहेंगे और अगर हमारे यह 10,000 steps count होते रहें तो यह और भी जदा interesting लगता है इसलिए Google Play Store पे आपको बहुत सारे ऐसी applications मिल जाएंगी जिससे आप अपने दिन के steps को count कर सकते हैं और कोशिश करें आपके दिन के 10,000 steps जरूर हो दिन में कम से कम 15 minute meditate जरूर करें अगर आप meditation नहीं करना चाहतें तो कम से कम 15 minute अपने लिए निकालें और उस time पे आप कुछ ना करें और यह आपको पूरा दिन active रखती है तो कार्डियो करने के लिए आप cycling कर सकते हैं, dance कर सकते हैं, running कर सकते हैं, walk कर सकते हैं और बहुत सारी ऐसी cardio exercises हैं जो आप कर सकते हैं यह आपके physical और mental health के लिए और especially आपके heart health के लिए दो बहुत ही जादा important है अब जितना हो सके अपनी screen time को limit करें हम बहुत जादा phone चलाते हैं यह हम laptops पे बैठते हैं, computers चलाते हैं, tabs यूज़ करते हैं, इससे जो है हमें नहीं पता चलता कि हम हमारा कितना time in screens पे invest कर रहे हैं इसका बहुत जादा नुकसान है हमारी eyes के लिए, यह हमारी eyesight पे बहुत जादा effect करता है, तो कोशिश करें आप इसे limit करें आप अपनी life में 20-20-20 rule को ज़रूर follow करें, जैसे कि आजकल इंटरनेट का जमाना है और हम mostly हमारा सारा time computer screens पे invest करते हैं हमारी eyes 24 घंटे steer करती है computer screens की तरफ यह mobile phones की तरफ, तो यह 20-20-20 rule को आपने कैसे follow करना है आप हर 20-20 के बाद 20 fit की दूरी पे किसी चीज को 20 second के लिए steer करें, मतलब आपने उसे लगातार देखना है इससे आपकी eyes को बहुत सादा अराम मिलेगा next, आप दिन में 6-7 घंटे की नीन जरूर ले, उससे कम बिलकुल भी न लें क्योंकि हमारी जो body है, जब हम सोते हैं, उस time पे हमारी जो body है, वो repair होती है तो हमारी body को repair होने के लिए भी time के जुरुत पड़ती है, तब ही हम सुबह energy के साथ उठेंगे इसलिए आप कम से कम 6-7 या 8 घंटे की नीन जरूर ले तो ये थे कुछ health tips, जो हमें रोज follow करने चाहिए ये हमारी health के लिए बहुत important है, चाहे वो mental health है या physical health है इसलिए आप daily life में इन points को जरूर follow करें और healthy रहें इस World Health Day पे मैं आपको एक अच्छी health wish करती हूँ and I hope आप इस pandemic के चलते अपना ध्यान रखें और अपनी और अपनी फैमिली का भी So अब मैं आप से मिलूँगी ऐसी ही amazing videos and recipes के साथ Thanks for watching